दोस्तों, रोजाना गवर्नमेंट जॉब्स की अपडेट सबसे पहले पाने के लिए यहाँ से सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को भी दबा लें। हेलो दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है एक बार फिर से आपका हमारे YouTube channel government jobs Gyan पर। दोस्तों, एक बार फिर से हम आपके लिए बेस्ट भर्ती की अपडेट लेके आ चुके हैं। जी हाँ दोस्तों, सरकारी नौकरी की नोटिफिकेशन आउट हो चुकी है। विधानसभा सचिवालय के अंतर्गत भर्ती अधिसूचना 2021 जारी हो चुकी है। जी हाँ दोस्तों, R O, A R O, security assistant, stenographer और भी बहुत सारी पोस्ट है जिनके लिए यहाँ पर नोटिफिकेशन आउट हो चुका है, जिनके लिए आपसे ऑनलाइन आवेदन पत्र 7 जनवरी 2021 तक मंगाए जा रहे हैं। जी हाँ दोस्तों, लास्ट डेट 7 जनवरी 2021 में है। इस वीडियो में हम आपको कंप्लीट जानकारी देंगे कि किस पोस्ट के लिए कितनी नंबर ऑफ vacancies है, क्या क्वालिफिकेशन किस पोस्ट के लिए रहने वाली है, आयु सीमा किस पोस्ट के लिए कितनी है, सैलरी क्या प्रोवाइड की जाएगी, क्या exam pattern है, क्या एग्जाम syllabus है, कैसे आप इस भर्ती की अधिसूचना डाउनलोड कर सकते हो, कैसे अप्लाई कर सकते हो और कब से आप Apply Online कर सकते हो। स्टेप वाइज पूरी जानकारी हिंदी में देखने के लिए आपको ये वीडियो शुरू से लेकर अंत तक देखनी होगी बिना स्किप किए हुए। तो चलिए दोस्तों, एक फ्रेश अपडेट के साथ हम फिर से हाजिर है आपके सामने। विधान परिषद भर्ती की अपडेट लेके आ चुके हैं। विधानसभा सचिवालय के अंतर्गत ये भर्ती का नोटिफिकेशन आउट हो चुका है। जी हाँ दोस्तों, अधिसूचना जारी हो चुकी है। पोस्ट है इसमें editor, stenographer, review officer यानी कि RO, assistant private secretary, assistant review officer ARO, administrator, research and reference assistant, Suchikar और Security Assistant मेल फीमेल के लिए vacancies निकली है। Various vacancies है। पोस्ट वाइज vacancies हम आपको नोटिफिकेशन से दिखाएंगे। जी हाँ दोस्तों, सैलरी की अगर बात की जाए तो editor और stenographer पोस्ट के लिए छप्पन हजार सौ से एक लाख सतहत्तर हजार पाँच सौ तक आपको सैलरी प्रति माह के लिए यहाँ पर प्रोवाइड की जाएगी। Review Officer ARO और Assistant Private Secretary की पोस्ट के लिए सैंतालीस हज़ार छः सौ से एक लाख इक्यावन हज़ार सौ सैलरी प्रति माह के लिए प्रोवाइड की जाएगी। Assistant Review Officer ARO के लिए चौवालीस हज़ार नौ सौ से एक लाख बयालीस हज़ार चार सौ सैलरी है। Administrator रिसर्च और रेफरेंस असिस्टेंट के लिए पैंतीस हज़ार चार सौ से एक लाख बारह हज़ार चार सौ सैलरी प्रति माह के लिए प्रोवाइड की जाएगी। Suchikar की जो पोस्ट है उसके लिए उनतीस हज़ार दो सौ से बानवे हज़ार तीन सौ सैलरी है। Security Assistant male female both के लिए इक्कीस हज़ार सात सौ से उनहत्तर हज़ार सौ सैलरी प्रोवाइड की जाएगी। योग्यता की बात की जाए तो stenographer Security Assistant के लिए बारहवीं पास अप्लाई कर सकते हैं। रिसर्च और रेफरेंस असिस्टेंट और editor की पोस्ट के लिए पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री से आप अप्लाई कर सकते हो। जो बाकी की सभी पोस्ट है, जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हो RO, Assistant Private Secretary, Assistant Review Officer, ARO और भी पोस्ट है सभी के लिए जो ऑल अदर पोस्ट है ग्रेजुएट डिग्री से आप अप्लाई कर सकते हो। आयु की बात की जाए तो editor पोस्ट के लिए 30 से 40 वर्ष है, stenographer के लिए 22 से 40 वर्ष है। जो बाकी की सभी पोस्ट है उन सभी के लिए आयु सीमा 21 से 40 वर्ष है। जनरल या OBC EWS category candidates के लिए नौ सौ पचास रुपये आवेदन शुल्क है। SC ST category candidates के लिए 850 है। पीएच candidates के लिए पचास रुपये आवेदन शुल्क है। पेमेंट आप डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड या नेट बैंकिंग से कर सकते हो।
सिलेक्शन होगा रिटन एग्जाम, स्किल टेस्ट या पर्सनैलिटी टेस्ट के आधार पे। फिजिकल की बात की जाए तो Security Assistant मेल के लिए हाइट की बात की जाए तो 1.68 मीटर है, वेट 59 किलोग्राम है, सीना छियासी बिना फुलाने के बाद में इक्यासी सेंटीमीटर है। Security Assistant फीमेल के लिए eligibility की बात की जाए तो फिजिकल eligibility हाइट यहाँ पर फील्ड एरिया के लिए 1.52 मीटर है और हाइट यहाँ पर हिल एरिया के लिए 1.47 मीटर है, वेट 45 से 55 किलोग्राम है। दोस्तों बात अगर इसके लिए exam pattern और syllabus की की जाए तो हम आपको नोटिस से दिखा दें। यहाँ पर प्रारंभिक परीक्षा हेतु परीक्षा योजना एवं पाठ्यक्रम की कंप्लीट डिटेल्स दी गई है। प्रारंभिक परीक्षा में केवल वस्तुनिष्ठ प्रकार का एक प्रश्न पत्र होगा। प्रारंभिक परीक्षा के कुल प्राप्तांक सौ होंगे। प्रारंभिक परीक्षा की अवधि 120 मिनट की होगी, यानी कि दो घंटे की। बात अगर यहाँ पर परीक्षा डिटेल्स की की जाए तो यहाँ से चेक कर सकते हो। भाग वन में सामान्य अध्ययन प्रश्नों की संख्या 50 होगी, पूर्णांक 50 होगा। और भाग टू में सामान्य हिंदी के लिए देख सकते हो यहाँ पर 50 प्रश्नों की संख्या होगी, पूर्णांक 50 होगी, 120 मिनट का टोटल टाइम दिया गया है। सौ सौ यहाँ पर प्रश्नों की संख्या और पूर्णांक यहाँ पर दिए गए हैं। पाठ्यक्रम की बात की जाए तो आप चेक कर सकते हो भाग वन में सामान्य अध्ययन के लिए यहाँ पर आपको सब्जेक्ट वाइज कंप्लीट syllabus दिया गया है, जो आप यहाँ से वीडियो को पॉज करके सिंपली रीड कर सकते हो। इसी तरह सामान्य हिंदी के लिए यहाँ से आप चेक कर सकते हो वीडियो को पॉज करके कंप्लीट syllabus. इसी तरह यहाँ पर मुख्य परीक्षा हेतु परीक्षा योजना और पाठ्यक्रम की अगर बात की जाए तो अलग अलग पोस्ट के लिए यहाँ पर डिटेल्स में जानकारी दी गई है। जैसे कि संपादक पोस्ट के लिए आप देख सकते हो एक सौ पचास क्वेश्चन होंगे और एक सौ पचास मार्क्स, एक सौ बीस मिनट का टाइम होगा। इसी के लिए भी पाठ्यक्रम यहाँ से आप वीडियो को पॉज करके सिंपली चेक कर सकते हो। इसी तरह यहाँ पर आप देख सकते हो प्रतिवेदक सेकंड नंबर की जो पोस्ट है उसके लिए भी एक सौ पचास यहाँ पर प्रश्नों की संख्या एक सौ पचास पूर्णांक एक सौ बीस मिनट का टाइम है। सभी के लिए पूरा पैटर्न आप वीडियो को पॉज करके चेक कर सकते हो। नहीं तो हम आपको ये भी जानकारी देंगे कि कैसे आप ये Pdf exam pattern और syllabus की डाउनलोड कर सकते हो। पाठ्यक्रम आपको डिटेल्स में दिया गया है। समीक्षा अधिकारी के लिए भी आप देख सकते हो दो सौ प्रश्नों की संख्या होगी, दो सौ पूर्णांक, इसके लिए एक सौ अस्सी मिनट का टाइम होगा। इसके लिए भी पूरा पाठ्यक्रम यहाँ पर दिया गया है जो आप एग्जाम देने से पहले सिंपली रीड कर सकते हो। अपर निजी सचिव के लिए भी यहाँ पर पूरा पैटर्न है और syllabus आपको डिटेल्स में दिया गया है। इसी तरह सहायक समीक्षा अधिकारी के लिए भी यहाँ पर कंप्लीट syllabus आप चेक कर सकते हो और पैटर्न आपको डिटेल्स में पूरी जानकारी दी गई। सभी पोस्ट के लिए पैटर्न दिया गया है और एग्जाम syllabus जो आप सिंपली रीड कर सकते हो और सिंपली ही आवेदन कर सकते हो। तो दोस्तों बात अगर अप्लाई मोड की की जाए तो इस भर्ती के लिए आपसे ऑनलाइन आवेदन पत्र मंगाए जा रहे हैं। जॉब लोकेशन यूपी उत्तर प्रदेश है। बात अगर official website की की जाए तो uplegisassembly.gov.in ये इसकी ऑफिशियल गवर्नमेंट वेबसाइट है जिससे आप ऑनलाइन आवेदन कर सकते हो। बात अगर डेट की की जाए तो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो चुके हैं आठ दिसंबर दो हज़ार बीस से। लास्ट डेट Apply Online करने की सात जनवरी दो हज़ार इक्कीस है। फीस पेमेंट की और ऑनलाइन सबमिशन की भी लास्ट डेट सात जनवरी दो हज़ार इक्कीस है।
दोस्तों, इस भर्ती के बारे में और ज़्यादा जानकारी के लिए आपको हमारी वेबसाइट का लिंक नीचे description plus first comment box में मिल जाएगा और हमारे इस पेज पर विजिट करके इस टेबल के एंड में आप देख सकते हो ऑफिशियल Notification Pdf की टैब दी गई है। जैसे आप इस टैब पर क्लिक करोगे तो इसकी ऑफिशियल नोटिफिकेशन की Pdf ओपन हो जाएगी। उत्तर प्रदेश विधानसभा सचिवालय लखनऊ की तरफ से नोटिफिकेशन आउट हो चुका है। विज्ञापन संख्या एक स्लैश दो हज़ार बीस है। दिनांक सात बारह को ये ऑफिशियल पोर्टल पर अपलोड कर दिया गया है। आवेदन आठ बारह से सात जनवरी तक आप कर सकते हो। साथ ही साथ महत्वपूर्ण सूचना आपको यहाँ पर दी गई है जो आप यहाँ से रीड कर सकते हो। पोर्टल यहाँ पर दिया गया है जिससे आपसे ऑनलाइन आवेदन पत्र मंगाए जा रहे हैं। साथ ही साथ दोस्तों यहाँ पर आपको कंप्लीट डिटेल्स दी गई। सबसे पहले ऑनलाइन करने से पहले आपको विज्ञापन पूरा रीड करना होगा। उसके बाद यूजर इंस्ट्रक्शंस आपको रीड करने होंगे। अप्लाई के लिंक पर क्लिक करना होगा। सभी इंस्ट्रक्शंस रीड करने होंगे। कंप्लीट स्टेप यहाँ पर दिए गए हैं ऑनलाइन करने के लिए, जिनको आप हिंदी में रीड कर सकते हो और सिंपली अप्लाई कर सकते हो। प्रथम स्तर यानी कि स्टेप वन की अगर बात की जाए तो आपको ऑफिशियल पोर्टल ऑन करना होगा। उसके बाद Apply Online रजिस्ट्रेशन पर आपको क्लिक करना होगा। रजिस्ट्रेशन फॉर्म आपको कंप्लीट करना होगा। उसके बाद सबमिट बटन पर क्लिक करना होगा। यहाँ पर आपको इमेज भी दिए गए हैं जिनकी मदद से आप सिंपली Apply Online कर सकते हो। स्टेप बाय स्टेप इनको आपको स्क्रॉल डाउन करते हुए उसके बाद आपको स्टेप सेकंड में यहाँ पर आपको यूजर आईडी और पासवर्ड डालना होगा और साथ साथ फीस पेमेंट करना होगा। और साथ ही साथ दोस्तों यहाँ पर आपसे और भी डिटेल्स मांगी गई जो आपको फिलअप करनी होगी। इसके बाद स्टेप थ्री में तृतीय स्टेट में आप देख सकते हो, तृतीय स्तर में आपको कैंडिडेट एप्लीकेशन फॉर्म fill up करना होगा। डिटेल्स सभी दी गई है। यहाँ पर आप स्टेप बाय स्टेप ऐसे रीड करते हुए ऑनलाइन आवेदन फॉर्म ध्यानपूर्वक फिलअप कर सकते हो और फाइनली सबमिट कर सकते हो। जी हाँ दोस्तों, साथ साथ यहाँ पर आप जैसे इस Pdf को स्क्रॉल डाउन करोगे तो आपको यहाँ पर vacancies की कंप्लीट जानकारी दी गई। पोस्ट वाइज संपादक पोस्ट के लिए यहाँ पर आप देख सकते हो एक पद है, प्रतिवेदक के लिए चार है, समीक्षा अधिकारी यानी कि आरओ के लिए तेरह है, अपर निजी सचिव के लिए दो पद है, सहायक समीक्षा अधिकारी यानी कि एआरओ के लिए तिरपन वैकेंसीज है, व्यवस्थापक के लिए एक वैकेंसी है, शोध एवं संदर्भ सहायक के लिए एक वैकेंसी है, सूचीकार के लिए भी एक वैकेंसी है, सुरक्षा सहायक पुरुष के लिए देख सकते हो दस वैकेंसी है, सुरक्षा सहायक महिला के लिए एक वैकेंसी है, तो टोटल सत्तासी वैकेंसी है। इसमें अनारक्षित के लिए भी चौवालीस है, अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए भी बीस है, अनुसूचित जाति के लिए पंद्रह, अनुसूचित जनजाति के लिए एक, आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के लिए भी सात वैकेंसी यहाँ पर दी गई है। और साथ ही साथ दोस्तों यहाँ पर आपको क्वालिफिकेशन की भी डिटेल्स दी गई, साथ साथ आयु सीमा में क्या आपकी यहाँ पर छूट रहने वाली है वो भी आप चेक कर सकते हो अलग अलग कैटेगरी के लिए। यहाँ पर पोस्ट वाइज आप क्वालिफिकेशन रीड कर सकते हो। संपादक के लिए पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री से यानी कि आप हिंदी में यहाँ से रीड कर सकते हो, अप्लाई कर सकते हो। प्रतिवेदक के लिए इंटरमीडिएट से आप अप्लाई कर सकते हो। समीक्षा अधिकारी के लिए भी ग्रेजुएट से आप अप्लाई कर सकते हो। अपर निजी सचिव के लिए भी देख सकते हो, यहाँ से आप ग्रेजुएट से आप अप्लाई कर सकते हो। सहायक समीक्षा अधिकारी के लिए भी ग्रेजुएट डिग्री से आप अप्लाई कर सकते हो। व्यवस्थापक पोस्ट के लिए भी आप देख सकते हो, यहाँ पर आपसे इसमें डिग्री यहाँ पर आपसे मांगी गई है। साथ साथ शोध एवं संदर्भ सहायक के लिए भी यहाँ पर पोस्ट ग्रेजुएट से आप अप्लाई कर सकते हो। सूचीकार के लिए आप ग्रेजुएट से आप अप्लाई कर सकते हो।
सुरक्षा सहायक पुरुष के लिए भी इंटरमीडिएट और महिलाओं के लिए भी इंटरमीडिएट से आप अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर फिजिकल की भी आपको जानकारी दी गई है। जी हाँ दोस्तों, पूरी हिंदी में आप यहाँ से eligibility मैच कर सकते हो, बाद में आप अप्लाई कर सकते हो। हम आपको शॉर्ट में जानकारी दे रहे हैं। सैलरी हम आपको पहले भी डिटेल्स में दे चुके हैं, आप वीडियो को पॉज करके इस टेबल से भी सिंपली यहाँ से रीड कर सकते हो। जी हाँ दोस्तों, साथ साथ यहाँ पर शारीरिक स्वस्थता और आयु सीमा में यहाँ पर क्या छूट मिलने वाली है वो आप चेक कर सकते हो। और साथ साथ यहाँ पर आपको कैटेगरी वाइज ये जानकारी दी गई है। जैसे आप इस Pdf को स्क्रॉल डाउन करोगे तो आपको इसी Pdf के एंड में exam pattern और syllabus की कंप्लीट डिटेल्स दी गई है, जो आप यहाँ से सिंपली रीड कर सकते हो। प्री मेन के लिए सभी के लिए आपको exam pattern और syllabus पोस्ट वाइज दिया गया है, जो आप सिंपली एग्जाम देने से पहले रीड कर सकते हो। जहाँ दोस्तों, अप्लाई करने से पहले आपको official notification की Pdf पूरा पढ़ना अनिवार्य है। इसको पूरा पढ़ने से ही आपके सभी सवाल और डाउट क्लियर होंगे। साथ ही साथ दोस्तों, हमारे पोर्टल पर ही Apply Online की भी टैब दी गई है। इस टैब पर आप जैसे ही क्लिक करोगे तो ऑनलाइन का ये पोर्टल ओपन हो जाएगा। यहाँ से आपको सभी स्टेप्स दिए गए हैं, वो आपको Pdf में भी इंस्ट्रक्शंस दिए गए हैं कि कैसे कैसे आप Apply Online कर सकते हो। नहीं तो आप यहाँ से भी सबसे पहले आपको फर्स्ट नंबर पर एडवर्टाइजमेंट पूरा रीड करना होगा, उसके बाद दिशा निर्देश पढ़ने होंगे। स्टेप थ्री में आपको यहाँ से पंजीकरण करना होगा, यानी कि रजिस्ट्रेशन आपको करना होगा अगर आपने पहले से रजिस्ट्रेशन नहीं किया है। स्टेप फोर में आपको परीक्षा शुल्क का भुगतान करना होगा। स्टेप फाइव में आवेदन पत्र का स्टेटस चेक करना होगा। स्टेप सिक्स में आवेदन पत्र का रिप्रिंट लेना होगा। स्टेप सेवन में पंजीकरण नंबर बजाने और स्टेप एट में संपर्क करें, यानी कि कॉन्टैक्ट डिटेल्स आपको यहाँ पर मिल जाएगी। जी हाँ दोस्तों, अगर आपने पहले से रजिस्ट्रेशन किया है तो आपको यहाँ से यहाँ से यूजर आईडी पासवर्ड डालना होगा और सबमिट करने के बाद में फॉर्म फिलअप करना होगा। ऐसे आप सिंपली इस भर्ती के लिए ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हो। सभी स्टेप्स यहीं पर आपको दिए गए हैं। तो दोस्तों, इस वीडियो में बस इतना ही। I hope ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें। साथ ही साथ दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे भी सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस पर हम डेली गवर्नमेंट जॉब्स की ऐसी ही बिग अपडेट अपलोड करते हैं।